नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों, आज हम आपको बहुत बड़ी खुलासा करने जा रहे हैं हाथरस केस में। हाथरस केस में आरोपी, चारों आरोपी को जो गिरफ्तार किया गया, उसने सीधी सीधी जो नए SP आए हैं उनको सीधा सीधा चिट्ठी लिखा है। उन्होंने साफ साफ चिट्ठी में, मतलब 20 लाइन का चिट्ठी है लगभग, और चारों के हस्ताक्षर है यानी सिग्नेचर है। उन्होंने साफ साफ लिखा है कि इस हत्या में जो आरोपी, मतलब जो पीड़िता की हत्या हुई उसमें उनका कोई हाथ नहीं है। उन्होंने साफ साफ लिखा है कि उनका मतलब पीड़िता और उनके भाई का, उनकी बहन के आपस में ही कुछ लड़ाइयाँ हुई थी, पिटाई हुई थी, पीड़िता को पीटा गया था उनके भाई उनकी माँ की तरफ से, जिसके वजह से उनकी हालत और भी गंभीर हो गई और उनके अस्पताल में मृत्यु हो गई। ऐसा आरोपी का कहना है। चारों आरोपी का SP को डायरेक्ट पत्र लिखा गया है। यानी अब ये केस और खुलता नज़र आ रहा है कि अगर ये ये कहीं ऑनर किलिंग का तो मामला नहीं है, जिसमें अपने स्वाभिमान, अपने मतलब कह सकते हैं कि झूठी शान को बचाने के लिए इस तरह के हरकत करते हैं लोग। देखा गया है बहुत सारे मतलब जगह पे, बहुत सारे मतलब यूपी में कह सकें, बिहार में कह सकें, बहुत जगह, हर जगह अपने झूठी स्वाभिमान को, अपनी झूठी आत्मविश्वास कह सकते हैं, अपनी झूठी शान को बचाने के लिए लोग इस तरह के हरकत करते हैं। तो क्या इस केस में भी ऐसा हुआ है? क्या मतलब कह सकते हैं कि दलित लोगों की वजह से, मतलब दलित हैं, क्या वो चारों आरोपी दलित हैं, इस वजह से उनको क्या फंसाया जा रहा है? तो ये बहुत बड़ी न्यूज़ है। इसके पीछे मतलब पूरी तरह से एक जांच कमेटी, एसआईटी तो जांच कर ही रही है, साथ ही सीबीआई भी इन्वॉल्वमेंट हो गया है। अब देखते हैं क्या होता है। क्या अगर इसमें जो आरोपी हैं, चारों आरोपी को गिरफ्तार किया गया, क्या क्या वो निर्दोष हैं? ये बहुत ही बड़ी मतलब कह सकते हैं कि एक न्यूज़ सामने आ सकती है अगर ऐसा हुआ तो। तो देखते हैं क्या होता है। जो भी होगा पूरी जानकारी आपको मेरी वीडियो के माध्यम से मिलती रहेगी। इसके करना होगा आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब, बेल की घंटी जो बजाना पड़ेगा ताकि आपको इस तरह का न्यूज़ सबसे पहले हमारे चैनल पर मिलती रहे। तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।